नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका फिर से एक नए वीडियो में। साथियों, आज के इस वीडियो में gk के 20 प्रश्न पूछे जाएंगे और साथ में उत्तर भी बताए जाएंगे। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। आपका पहला सवाल है, किस देश का झंडा दोहरे त्रिभुज में है? क्या आप बता सकते हैं? आपका ऑप्शन है ए बांग्लादेश का, बी भूटान देश का, सी क्यूबा देश का, डी नेपाल देश का। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी नेपाल देश का। दूसरा सवाल है, किस जानवर का सिर काटने पर भी जिंदा रहता है? आपका ऑप्शन है ए तितली, बी कॉकरोच, सी मधुमक्खी, डी मोर। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी कॉकरोच। तीसरा सवाल है, संसार की पहली नोट किस देश में बनी थी? आपका ऑप्शन है ए अमेरिका में, बी भारत में, सी चीन में या डी जापान में। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी चीन में। सवाल नंबर चार है, किस जानवर का खून नीला होता है? आपका ऑप्शन है ए बाघ का, बी ऑक्टोपस का, सी मोर का, डी कबूतर का। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी ऑक्टोपस का। सवाल नंबर पाँच है, किस देश के लोग कुत्ते का दूध पीते हैं? आपका ऑप्शन है ए पाकिस्तान, बी चीन, सी मोनो, डी ईरान। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी मोनो देश। सवाल नंबर छः है, कबड्डी खेल में कितने खिलाड़ी होते हैं? आपका ऑप्शन है ए सात खिलाड़ी, बी छः खिलाड़ी, सी आठ खिलाड़ी, डी दस खिलाड़ी। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए सात खिलाड़ी। सवाल नंबर सात है, सबसे ज़्यादा किस देश में झील पाई जाती है? आपका ऑप्शन है ए जापान में, बी भारत में, सी कनाडा में, डी चीन में।
आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी कनाडा में। सवाल नंबर आठ है, कौन सी मछली का पेट सर में होता है? आपका ऑप्शन है ए डॉल्फिन, बी व्हेल, सी झींगा या डी रानी। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी झींगा। सवाल नंबर नौ है, सबसे ज़्यादा अंडा देने वाली पक्षी कौन सी है? आपका ऑप्शन है ए कोयल, बी तोता, सी कबूतर, डी फिलू। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी फिलू। सवाल नंबर दस है, किस देश में दो बच्चे से ज़्यादा पैदा करने पर सज़ा मिलती है? आपका ऑप्शन है ए भारत में, बी भूटान में, सी चीन में या डी उत्तर कोरिया में। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी उत्तर कोरिया में। सवाल नंबर ग्यारह है, अंग्रेज सबसे पहले भारत कब आए थे? आपका ऑप्शन है ए बीस मार्च चौदह सौ अट्ठानवे, बी बीस अगस्त चौदह सौ अट्ठानवे, सी बीस मई चौदह सौ अट्ठानवे, डी बीस अप्रैल चौदह सौ अट्ठानवे। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी बीस मई चौदह सौ अट्ठानवे। सवाल नंबर बारह है, किस देश में सबसे ज़्यादा लोग बेरोजगार घूमते हैं? आपका ऑप्शन है ए चीन में, बी अमेरिका में, सी भारत में, डी नेपाल में। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी भारत में। सवाल नंबर तेरह है, भारत में सबसे ज़्यादा विद्यालय किस राज्य में है? आपका ऑप्शन है ए उत्तर प्रदेश में, बी गोवा में, सी महाराष्ट्र में, डी बिहार में। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी बिहार में। सवाल नंबर चौदह है, चूहा एक साल में कितने बच्चे को पैदा कर सकता है? आपका ऑप्शन है ए एक हज़ार बच्चे को, बी दो सौ बच्चे को, सी पाँच सौ बच्चे को या डी एक सौ बच्चे को।
आपका सही जवाब होगा ऑप्शन डी 100 बच्चे को। सवाल नंबर पंद्रह है, किस देश के लोग सबसे ज़्यादा पिज़्ज़ा खाते हैं? आपका ऑप्शन है ए भारत देश के लोग, बी अमेरिका देश के लोग, सी रूस देश के लोग, डी जापान देश के लोग। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी अमेरिका देश के लोग। सवाल नंबर सोलह है, किस राज्य में सबसे अधिक मात्रा में पशु है? आपका ऑप्शन है ए पंजाब में, बी मध्य प्रदेश में, सी हरियाणा में, डी महाराष्ट्र में। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी मध्य प्रदेश में। सवाल नंबर सत्रह है, प्रधानमंत्री बनने के लिए कितनी उम्र होनी चाहिए? आपका ऑप्शन है ए बीस वर्ष, बी अठारह वर्ष, सी पच्चीस वर्ष, डी तीस वर्ष। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी पच्चीस वर्ष। सवाल नंबर अठारह है, भारत में कपास का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? आपका ऑप्शन है A Uttar Pradesh, B Madhya Pradesh, C Gujarat, D Assam. आपका सही जवाब होगा ऑप्शन सी गुजरात। सवाल नंबर उन्नीस है, भारत के किस राज्य में दूध की सबसे ज़्यादा खपत होती है? आपका ऑप्शन है ए उत्तर प्रदेश में, बी राजस्थान में, सी बिहार में, डी मध्य प्रदेश में। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन ए उत्तर प्रदेश में। सवाल नंबर बीस है, किस जीव का दिल एक मिनट में एक हज़ार बार धड़कता है? आपका ऑप्शन है ए मेंढक का, बी छिपकली का, सी बिच्छू का, डी सांप का। आपका सही जवाब होगा ऑप्शन बी छिपकली का। सवाल है, भारत की पहली महिला प्रधानमंत्री कौन थी? आपका ऑप्शन है A Indira Gandhi, B Sarojini Naidu, C Kiran Bedi, D Pratibha Singh Patil. साथियों, ये सवाल आपके लिए है, इसका जवाब आपको नीचे कमेंट बॉक्स में देकर जाना है।
साथियों, वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे का बटन दबाकर नोटिफिकेशन को ऑन कर लें रोज़ाना इसी तरह का इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल वीडियोस देखने के लिए। धन्यवाद।